नमस्कार इस इव्यक्यान के मात्यम से हम परियटन उद्ध्योग की समस्यां एबम भविशे की चुनोतियों के बारे में अध्यन करेंगे परियटन ही एक मात्र ऐसा उद्ध्योग है जिससे देश की अर्थ व्यवस्ता को सुद्रड बनाने के साथ ही बड़ी संख्या में लोगों को रोजगार के आउसर उपलप्त कराए जा सकते हैं इस सब को जानते हुए भी अपेक्षा के अनुरूप हम परियटन उद्ध्योग का कारे निश्पादन अभी भी नहीं कर सके हैं कमजोर इच्छा सकती लालफ विताशाही देश में होने वाली आतंकवादी वार्दातें जन अपराद आम जन की उद्ध्योग के परतिवदा सींता के इंदर राजे संबंदों में अक्षर होने वाली कड़वाट अप्रियाप सुविदाएं परियावणिय दुस्प्रबा लोग आधी बहुत सी ऐसी अर्चने या यो कहें कि बादाएं हैं परेटन उद्ध्योग में जिनके कारण व्यापक संबावनाओं के बावजूद परेटन का विकास देश में पूरी तरह से नहीं हो सका हैं परेटन उद्ध्योग की मुक्खे समश्याएं और चुनुतिया इस परकार से हैं जिसमें सबसे पहली हैं आम जनकी उद्ध्योग की सबसे बड़ी समश्या हैं अभी यह विवार में जन उद्ध्योग नहीं बन पाया हैं आम लोगों की भागीदारी नहीं होने का ही परिणाम है कि परेटन को विकास के एक साधन के रूप में अभी भी द आदी आम जन की प्रेटन उद्यों के परती उदासींता को ही दर्शाती है इस उदासींता के कारण ही प्रेटन इस्तलों पर कई बार प्रेटकों के साथ बदशलूकी की गटनाएं भी गटित होती है दूसरा जो मुखे कारण है वो है जन अपराद वर्तमान समय में समाज में तेजी से बढ़ रहे अपराद भी परेटन विकास को बादित करते हैं डकेती, लोटपार्ट, गुंडागर्दी, पैदी की गटनाओं के निरंतर गटित होने के समाचा जब मीडिया की सुर्कियों में बनते हैं तो इससे उस इस्थान विशेष की चवी खराब होने के साथ ही पूरे देश की परेटन चवी को नुकसान पहुंचता है बढ़ते जनपराद समाज के लिए तो चिंता का विशे बनते ही हैं परेटन पर भी इसका आते दिख बुरा परबाव घड़ती परेटन कों की संख्या के रूप में सामने आता है बस में ट्रेन में नसीला पदर्थ खिला कर यातरियों से लूट पाट करना चीना जप्टी के द्वरा परेटन इस्तलों पर परेटकों के परवेश से करते ही पूरो नियुजीत योजना के तहत उन्हें ठगने की साजिश आदी अपरादों से परेटन उद्योगों परेटन इस्तलों पर असरुप्सा का माहोल भी बनता है ऐसे में बहुत से देशों द्वरा तो अपने निवासियों को भारत न जाने की सला तक वहां के सरकारें देने लगी है तीसरा जो मुखे कारण है वो है असंतोस हड़ताल एवम आंदोलन देश में समय समय पर पैदा होने वाले असंतोस के वातावरन हड़ताल एवम विभिन आंदोलनों से भी परेटन उद्यों को नुक्सान पहुचा है विश्व में भारत ही ऐसा देश हैं जहां पर हड़ताल होने पर काम रोग दिया जाता है रेलें बस अदी रोगने का प्रियस किया जाता है और तोर हड़ताल में बाजार बंद के साथ समय परीवहन बैंकिंग, बीमा, आदी के कारें भी हड़तालों के कारण ठप हो जाते हैं बार बार इस पर कार के कारें होने से परेटन योग पूरी तरह से चरवरा जाता है बंद होने के कारण इस्तान विशेज पर बर्मन के लिए आने वाले प्रेटकों को सबसे ज़दा प्रेशानी जेलनी पड़ती है इस से काला अंतर में उस इस्तान की ही नहीं बलके पूरे देश की चवी धुमिल होती है अगला जो मुखे समस्या हैं वो है योन उत्पिडन की प्रेटन इस्तलों पर प्रेटकों के साथ साथ छेड़ चाड़ की गटनाओं के साथ ही इधर के वर्सों में निरंतर बढ़ती योन उत्पिडन की गटनाएं प्रेटन उत्ध्यों के लिए विशेश रूप से खत्रा बनकर सामने आ रही है बिटेन, अमरिका, कनड़ा, जर्मनी आदी देशों में तो अब विशेश रूप से अपने देश के प्रेटकों को इस सम्मन्द में भारत जाने के खत्रे गिनाने प्रार्म कर दिये हैं विविन देशों की सरकारों दोरा वेब साइट के जरी अपने नागरी को को दी जाने वाली सलाह में भारत में प्रेटकों के साथ होने वाली योन उत्पिडन, सरडिक पढ़तारना, छेड़-छाड़, गाले के लोच और सलील हरकतों आदी गटनाओं का हवाला देते कोई बहुत पहले ही कानून बना कर लागू कर दी गई थी, परन्तु अभी भी उनका परिणाम पूरी तरह से परिटन उद्यों को मिल नहीं पाया है, इसकी बड़ी वजह है केंदर वो राजे सरकारों के बीच समन वेका नहीं होना है बारतिय लोगतंतर की यह विडम बना ही है कि देश में अक्सर केंदर और राजे सरकारे अलग-अलग पार्टी की होती है पार्टी एजन्डे पर चलने के कारण केंदर में कोई निर्ने होता है तो राजे सरकारे उसे मानती नहीं है इसे प्रकार राज्य सरकार के इस्तर पर यादी कोई महत्वपूर्ण निर्ने परिटन का लिया जाता है तो उसके लिए केंदर से सयोग नहीं मिल पाता है इस प्रकार से केंदर और राज्य के समन वेकिया बहुमें परियटन उद्द्री का बड़ा भारी नुकसाल होता जा रहा है अगला जो मुखे कारण है वो है शेक्शन परिक्शेक्शं की अप्रियाप्ता परियटन विकास के अंतरगत अक्स़र परियटन से जुड़े लोगों को ध्यान में रखकर ही शिक्षन परिक्षिक्षन की गतिविदियों का क्रियान वेल किया जाता है ऐसे में आम लोगों में परिटन के परती रूची विक्षित करने की दिशा में आरम से ही किसी प्रकार का प्रियास अमारी यहां नहीं होता प्रेटन के अंतरगत, शिक्षक, शिक्षण, परिक्षिक्षण के जितने भी कारेकरम चलाए जा रहे हैं वे अधिक्तर या तो प्रेटन से जुड़े लोगों के लिए हैं या फिर विश्य विध्यालियों प्रबंद संस्तानों के अंतरगत अधियन करने वाले विध्यारतियों के लिए होते हैं आम जन को प्रेटकों से जोड़ने, प्रेटनीस्तलों को साफसुतरा रखने, प्रेटकों का बहतर वातावन देने, उनके साथ आत्मेता से पैशाने अपनी संस्कर्ती एवं सप्वेता के आत्मगोरों के नुबूती उन्हें कराने, आदी के संबंद में आमूखी करन कारिक्रमों का हमारे यहां सरवता अबाउरता है इसका बड़ा नुक्सान यह होता है कि एक और जहां प्रेटक स्थानी लोगों से अपने को जुड़ा हुआ नहीं पाते, तो दूसरी और इस्थानी लोग भी अपने आपको प्रेटकों से जुड़ नहीं पाते तो यहाँ एक मुख्य समश्या है शेक्षण और प्रक्षिक्षण की अप्रियाप्तता के कारण परेटकों का और हमारी यह के स्थाने नाट्रियों को का जो एक अच्छा समंध है वो नहीं बन पाया है अभी तक नेक्स्ट है विमानन सेवाओं एवं सुवीधाओं की अप्रियाप्तता हवाई सेवाओं के मामले में भारतिय प्रेटन अभी भी बहुत पिच्ड़ा हुआ है हाल एक सर्विक्षन के नुसार भारत आने के लिए देश में न तो प्रयाप्त विमान सेवाई हैं और नहीं अंतरास्टे हुआँडे और यात्री सुवीधाओं हैं बारत आने के लिए अंतरराष्टे विवान सेवाएं सालाना 63 लाग से अधिक सीटें उपलब्द कराती हैं जबकि आवसकता इससे पांच गुना अधिक की हैं इसी प्रकार देश में एक करोड़ नब लाख यात्रियों के लिए अंतरराष्टिये विवान पत्तन और यात्री सेवा सुविदाओं के आवसकता के विप्रीद 97,90,000 यात्रियों के लाइक की सुविदा उपलब्द हैं घरे लिए वाई मारगों पर भी लगबग 2 करोड़ सीटों की आवसकता के आगे उपलब्द था 1 करोड़ सीटों की ही हैं तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि विमान अंतरास्ट्रे विमान सुविदाओं के विस्तार के साथ ही घरे लिए विमान सिवत सेवाओं में भी अभी बहुत अधिक सुदार क्याव सकता है सारवजनिक तथा निजी क्षेत्र, दोनों एक शेत्रों में विमानों का संचलन परेटन के इसाब से अभी विवसाइकता का रूप नहीं ले सका है विमान इंधन पर भी विविन राजियों में अलग-अलग शुलक हैं निजी विमानों के लिए हवाई अड़ों के किराए आंत्रिक वायू यात्रा करों तता संचाला संबंदी अन्य खर्चों को देखते हुई गरेलू विमान कम्पनियां मजुद अड़ाचे के सहारे अधिक समय तक टिक पाने की इस्तिती में नहीं है अगला जो मुखे कारण है वो है पैशेवर कुशलता एवं अन्य बादा है परेटन के सबसे बड़ी बादा आज देश में यही है कि इतने वर्सों के बाद भी परेटन का परबंदन पैशेवर रूप में प्रभावी रूप में सुनिश्चित नहीं किया जा सका है यह विडम बनाई की बात है कि परेटन को हमने उद्योग तो गोशित कर दिया परन्तु इस बारे में विचार अभी भी नहीं किया जा सका है कि क्या दूसरे उद्योगों की तरह परेटन का परबंद भी यहां किया जा सका है वस्तुतर सिद्दान्त में तो हमने परेटन को उद्योग गोशित करने की पहल कर दी परन्तु विवार में अभी भी परेटन उद्योग का रूप नहीं ले सका है तो इस प्रकार से आज के इस विव्याट्यान के माद्यम से हमने परेटन उद्योग की समश्याओं के बारे में अधिन किया और भविशे की जो चुनोतिया हैं उनके बारे में अधिन किया धन्यवाद